हाई फ्रेंड्स आज हम दिखाएंगे के इस तरह का बेट डीजाइन को कैसे हम काटिंग कर सकते हैं देख लीजे पहले ठीक है तो सपोज यह हमारा डीजाइन है और इसको सपोज हम काटिंग करना चाहते हैं 6 mm बोल उससे तो उसका टूलपात कैसे बनाएंगे और किस तरह से काटिंग करने से सही काटिंग होता है वो दिखाता हूँ तो यह हमारा डीजाइन है हमें एक पेज ले लेता हूँ तो आटकेम का नया एक फेज ले लिया न्यू मॉडल आप्शन में गया अभी करना क्या है यह जो रिजूलूशन है रिजूलूशन को हम पूरा ले लेंगे फिर इंचिस में जाके वीड थम रखेंगे बाइस इंच यह है और हैइड रखेंगे 75 फिर ले लेंगे आलाइन में अपना हिसाब से कर सकते हैं सब्सेंटर से लेना चाहते हैं तो औरिजिन सेंटर पर सेट करना होगा और और जेट जीरो बहतर होगा जो साइड में कटिंग नहीं होगा उधर से करने के लिए क्योंकि सापोज बीट टूट गया तो दोबारा आप और जीन लेने में दिक्कत हो जाएगे यह जगा पे तो दोबारा यह जगा से जो जगा कटिंग नहीं हो रहा है बॉर्डर जैसा अभी दूसरा जो आर्ट केम खोला था इसको मैं बंद कर रहा हूं अभी देख लीजे रिलीप इधर से हम उस डीजाइन को इंपोर्ट कर लेंगे ठीक है तो डीशाइन में जाकर इंपोर्ट ऑप्शन आ गया अभी बेट डीजाइन को सिलेक्ट किया ओपिन किया ठीक है फिर हम क्या करेंगे रोटेट आप्शन में जाएंगे और 90 डिगेर एंगल में इसको घुमा देंगे ठीक है फिर अपना पेज के साइज की सिपके इ यह देखिए हम model option में जाएंगे set size अच्छे इसको पहले हम एप 9 कर लेता हूँ एप 9 करने से क्या होगा यह page का middle में चला जाएगा चला गया अभी हमारा जो page है page इधर से भी देख सकते हैं यह set size से देख लिजे 1905 558 तो हम इधर size option में जाकर 1905 और इधर 558 कर देता हूँ apply ठीक है यह बढ़ गया अभी एप इसको page के एकदम center में लेके चले जाएंगे फिर क्या करना इसका depth सापोज हम 19 में देना चाहते तो 19 में ऐसे select करके apply हो गया फिर हम paste option पर click कर देंगे यह box draw हो गया फिर create अभी क्या करना model में जाकर अच्छा एक बात इधर देखिए यह खाली bed design है तो यह box जो हमने select किया model shape editor इसको select रखे 0.1 mm marge high कर देंगे फिर कुछ कर दिया अभी क्या करना इसका जो border बाला line था देख लीजिए यह जो line था इसको select रखे offset देंगे हम outside में 10 mm फिर offset तो यह outside बने इतना सा लिया हूं पर आप तो material थोड़ा सा ज्यादा लेंगे इसलिए problem नहीं पर देख लीजिएगा कि border में fix करने के लिए थोड़ा ज्यादा जगा हो फिर यह बाहर वाला border को हम select करेंगे बाहर वाला यह border selection करने के बाद पहले क्या करना होता है जेड राफिंग तो जेड राफिंग करने के लिए हम क्या करेंगे यह जेड लेफिन राफिंग वाला उप्शन सिलेक करेंगे तो 19 mm है इधर कैलकुलेटर हमें हिसब करने के लिए रखना होगा तो कैल्कुलेटर ले लिया उन नीशे में को हम तीन बार में काड़ना चाहते हैं सब मुझे तो 6.633 इसको मिनिमाइज कर रहा हूं देखिए सिलेक्टेड वेक्टर सिलेक रखेंगे ठीक है फिर क्या करेंगे राफिंग टूल थोड़ा बड़ा यूज़ कर सकते हैं 10 mm यूज़ कर सकते हैं कोई प्रॉब्लेम नहीं 6.333 पर 6 mm यूज़ करने से ज्यादा अच्छा क्लियारेंस होगा सब्सक्राइब श्यादा लगेगा इसलिए बोल रहा हूं 10 mm यूज़ कर सकते हैं दिक करनी तो इधर लिख देंगे 6.333 ओके सिलेक्ट अभी इसके बाद क्या करना मेट्रियल सेट अप मेट्रियल सपूज हमारा 50 mm का 2 इंज का है सपूज ओके कर रहा हूं एक बाद देजिएगा मेट्रियल सेट अप जब हम किया तो यह टॉप आप सेट सिलेक्शन रहना चाहिए ठीक है फिर नीचे जाके क्या करेंगे थोड़ा एंगल देंगे एंगल देने से क्या है बीट तूटने का चांस थोड़ा कम हो जाता है और मेशिन को आप बहुत ज़्यादा फास्ट करके चला सकती है तिर इधर नाउं उप्शन पर क्लिक कर देंगे तो हम क्या किया तीन बार स्लाइसिंग किया तो दो बार बच जाएगा जो बच जाएगा वो छैमें बॉलनों से 3D फिनिस कर देंगे यह हो बचा हुअ जो जगा है उसको हम 6 में बॉलनों से ही फिनिस करेंगे ठीक है तो उसके लिए क्या करेंगे यह machine relief select करेंगे और selected vector रखेंगे राष्टर एंगल देंगे 45 डिग्री और इधर 6 mm बॉलनों select करेंगे करने के बाद step down देंगे 0.5 mm फिर ok select इसके बाद यह same to same select रहेगा material हम 15 mm लिए थे फिर now option पे click अब लंबा ना हो तो यह जगा तो साप सुद्र हो जाएगा पर यह अगर साप सुद्र नों बीट अंदर जाएगा तो बीट के उपर यह जब हो जाएगा हमें एक बार simulation check करके देख लेंगे कि देख लीजी कि simulation मैं अभी जा रहा हूं शिमूलेशन देखने से क्या होता है हमें पता चल जाएगा कि काटिंग सही हो रहा है या नहीं हो रहा है हमेशा जब भी कोई टूल पात आप बनाईएगा सिमूलेशन को हमेशा चेक कर लीजिएगा पहले अगर आपको लगे के 6 mm बोलनों से फिनिशिंग नहीं आ रहा है तो आप 4 mm एक बार यूज करके देखिए चातर यूज ना करने के लिए सोचिएगा फिर भी अगर डीजाइन ज्यादा बारिक से हो तो आपको 3 mm यूज करना पड़ेगा क्योंकि 3 mm यूज नहीं करेंगे तो नहीं आएगा कि क्योंकि ज्यादा डीटेलिंग वाला डीजाइन हो छोटा-छोटा कार्विंग हो तो दिक्कत होता है बड़ा बीट अंदर जा नहीं पाता है इसलिए देख लिजी ये 6 mm बोलनों से सही फिनिशिंग आ रहा है ठीक है तो 6 mm बोलनों से अच्छा फिनिशिं करेंगे इसके बाद हमें क्या करना है इसका बॉर्डर को आउड लाइन से काटिंग करना है तो ये अंदर वाला जो लाइन था उसको सिलेक करेंगे और ये टूडी प्रोफाइलिंग में जाएंगे फिर आउट साइट से सिलेक्शन करके ये पचास है तो हम इसको क्या करता तो इस इधर 6 mm का एन्मिल सिलेक्शन करेंगे और अभी हम स्टेप डाउन 5 mm देंगे पर यह आपका मेट्रियल का हाडनेस के उपर डिपेंड करेंगा अगर मेट्रियल ज्यादा हाड है तो उसे भी थोड़ा कम कर दीजिए पांच एमेम के जगा धाई एमेम कर दीजिए इससे क्या है बीट तूटेगा नहीं और मोटर के उपर प्रेसर भी ज्यादा नहीं पड़ेगा थोड़ा बार बार घुमेगा पर इसमें काटिंग भी सही होगा और बीट तूटने का चांस नहीं रहेगा फिर नाओ अप्शन पर क्लिक तो आभी सिमूलेशन दिखा देता हूं देख लिजिए इसका इस तरह से कटिंग हो जाएगा ठीक है थैंक यू फ्रेंड्स बेस्ट अब लख